हेलो दोस्तों दोस्तों JEE MAINS PAPER 2 के लिए मैं यहाँ पर कुछ ड्राइंग्स बना रहा हूँ। तो ये वन पॉइंट पर्सपेक्टिव विलेज का सीन यहाँ पर मैं बनाकर दिखा रहा हूँ। तो दोस्तों ये एग्ज़ाम में आने की शक्यता मुझे ज़्यादा लगती है। एक्सपेक्टेशन ये है कि ये एग्ज़ाम में आ सकता है। तो दोस्तों मेरे साथ आप drawing बुक, पेंसिल ये सारा लेके बैठना है और मेरे साथ ड्राइंग्स करना है। तो सबसे पहले मैंने जो ओरिजिन लाइन निकाली और ये वैनिशिंग पॉइंट से कुछ लाइंस यहाँ पर निकाल रहा हूँ, जो आपको यहाँ पर जो लाइंस दिख रहे हैं ये सारे वैनिशिंग पॉइंट से मैं ले रहा हूँ। तो दोस्तों drawing करने की ये एक सिंपल टेक्निक मैं यहाँ पर बता रहा हूँ। तो यहाँ हट, तो विलेज का अगर सीन हमें निकालना है तो उसके लिए हमें हट दिखाना ज़रूरी है, एनिमल दिखाना ज़रूरी है, ट्रीज। और यहाँ आप देख सकते हैं कि पीछे कुछ हिल्स भी मैं दिखाऊंगा। तो जो जो सराउंडिंग हमें दिखता है वो, वो हम यहाँ पर निकालने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों ये जो असाइनमेंट मैं बना रहा हूँ, ये जो क्वेश्चन मैं बना रहा हूँ, इसको 47 मिनट्स लगे हैं टोटल स्केचिंग और शेडिंग के लिए। स्केचिंग 15 मिनट्स के अंदर यहाँ पर मैंने कर लिया था। तो फिगर्स निकालते समय भी हमें याद रखना है। तो दोस्तों आपको फिर से यहाँ बता रहा हूँ कि अगर एक क्वेश्चन सॉल्व करना है तो आपका 45 मिनट्स में ये क्वेश्चन सॉल्व होना चाहिए, तो ही आपको टाइम मिलेगा। बाकी जो सब्जेक्ट है, जीके है, एप्टीट्यूड है, मैथ्स है, ये सॉल्व करने के लिए आपको टाइम मिलेगा। तो यहाँ जो मैं हट बना रहा हूँ, पहले लेफ्ट साइड की, पहले सॉरी राइट साइड के मैंने हट्स बना लिए, अभी लेफ्ट साइड में एक हट बना रहा हूँ, तो उसकी विंडो, ये सारे वैनिशिंग पॉइंट में जाएंगे। और डोर जो है ये वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल लाइन को पैरेलल रहेंगे। तो बस इतना याद रखना है। यहाँ पर मैं ये जो रोड दिखा रहा हूँ वन पॉइंट पर्सपेक्टिव है, ये आउटडोर का है। तो इसके बाद में मैं इंडोर भी बनाकर दिखाऊंगा। तो यहाँ एक ट्री, बड़ा सा ट्री मैं निकाल रहा हूँ जो घरों के सामने है। तो इस तरह हम ये, हमने ये बैकग्राउंड का पूरा drawing यहाँ कंप्लीट कर लिया है, थोड़ा बहुत बाकी है। तो कुछ ट्रीज और मैं निकालूंगा, उसके बाद में हिल्स निकालूंगा। तो यहाँ फिगर हिल मैंने पीछे निकाल लिए, तो यहाँ फिगर मैंने स्टार्ट किया, ह्यूमन फिगर। तो दोस्तों विलेज में रहने वाले जो लोग हैं उनका पहराव, उनका ड्रेस किस तरह रहता है ये हमें सोचना है और उस तरह ही ये ड्राइंग्स बनाने हैं। तो यहाँ पर मैंने एक धोती पहना हुआ एक आदमी मैंने दिखाया, उसके शूज़ है और शूज़ जो पहने हैं उसने उसमें सॉक्स नहीं रहते, तो सॉक्स मैंने नहीं बनाए। तो दोस्तों आज से ही हमने एक फ्री कोर्स यहाँ पर लॉन्च किया है जो दो दिन का रहेगा। आज मॉर्निंग में नाइन थर्टी को ये कोर्स स्टार्ट हो गया है और ये कल भी रहेगा। तो यहाँ मैंने इसके पहले ही वीडियो डाला है और उसमें मैंने बताया था, तो जो नए बच्चे हैं उन्होंने उसका बेनिफिट लेना चाहिए, क्योंकि मैं अभी जो ड्राइंग्स देख रहा हूँ उसमें काफ़ी इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है। जो अभी बच्चों ने बनाए इसमें कुछ कुछ बच्चे ठीक ठाक बना रहे, लेकिन उसमें इम्प्रूवमेंट की काफ़ी ज़रूरत है। ऐसे ड्राइंग्स को कितने मार्क्स मिलेंगे ये थोड़ा डाउट है मुझे। तो दोस्तों इसका बेनिफिट आपने लेना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर मैं सभी चीज़ें मैं सिखा रहा हूँ। मेमोरी drawing का वन पॉइंट पर्सपेक्टिव जितना मेरे से हो सके उतना मैं यहाँ कोशिश करूँगा ज़्यादा से ज़्यादा सिखाने की। तो खैर आज से क्लास स्टार्ट हो गया, कल का आखिरी दिन है। अगर कोई नए बच्चे हैं तो वो अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ दिए गए व्हाट्सअप नंबर ऊपर ही लिखा गया है कांटेक्ट, ये व्हाट्सअप नंबर है। आपका नाम, आप रिपीटर हो या फ्रेशर हो और कहाँ से हो, इतना उसमें मेंशन करना है। तो उसका बेनिफिट आपने लेना चाहिए था। अगर एक दिन भी आपको मिलता है तो कोई ना कोई एक सब्जेक्ट तो भी आपका ज़रूर अच्छे से हो जाएगा। तो यहाँ सेकंड फिगर मैं निकाल रहा हूँ। तो सेकंड फिगर जो निकाल रहा हूँ वो भी एक देहाती आदमी है, गांव वाला आदमी है। तो यहाँ पर उसके हाथ में एक, एक बैग मैंने दी है और वो भी अपने घर पे कुछ सामान लेकर जा रहा है या लेने जा रहा है, जो भी आप सोच सकेंगे। तो दोस्तों यहाँ थिंकिंग बहुत इम्पोर्टेंट है। मेमोरी drawing में आप कैसा सोचते हो, किस तरह आप, आपकी सोच है, आपका ऑब्जर्वेशन कैसा है, ये सारी चीज़ें यहाँ पर आपको देखनी पड़ेगी। अगर कलर करना है तो कलर बैलेंस भी आपको देखना है। कलर बैलेंस में फिगर कंपोज है, फिगर का बैलेंस है, तो यहाँ जो बैकग्राउंड दिया गया है उसमें जो जो कलर्स हम यूज़ करेंगे उसका बैलेंस बहुत ज़रूरी होता है। तो यहाँ एक मैंने कटा हुआ पेड़ एक घर के सामने रखा है, उसके ऊपर भी मैं एक फिगर निकालूंगा। एक लड़का बैठा है यहाँ, एक पत्थर, ये दूसरा पत्थर, और यहाँ देखेंगे तो पीछे एक जो मैंने हट दिखाई है उसमें एक आदमी खड़ा दिखाया है। यहाँ पर मैं एक काऊ निकालने वाला हूँ, गाय, तो ये बैठी हुई है। थोड़ा सा माहौल बनाने के लिए ये सारी चीज़ें हमें करनी है ताकि विलेज सीन यहाँ पर क्रिएट हो। तो ऐसा नहीं है कि हम बिल्डिंग्स बनाएंगे या ऐसे कुछ चीज़ें बनाएंगे तो वो विलेज नहीं लगेगा। विलेज के लिए आपको जो विलेज के टाइप वहाँ पर जो घर है, हट है, या ये जो एनिमल्स है उनका पहराव है, ये सारी चीज़ें आपको देखनी पड़ेगी। तो दोस्तों सामने एक ट्री है, ट्री के नीचे एक गाय, एक काऊ बैठी हुई है, पीछे एक आदमी दूर दिख रहा है। लेफ्ट साइड में जो आदमी बनाया मैंने उसके पीछे एक लेडीज़ आ रही है। यहाँ लेफ्ट साइड में ही एक साइड पोज वाला आदमी यहाँ दिखा रहा हूँ, तो उसके हाथ में लकड़ी है। तो अभी मैंने लेक निकाल लिया, खड़ा है और हाथ में एक लकड़ी दे दूंगा, वो पकड़ के वो खड़ा है। तो दोस्तों इस तरह देखो, ये यहाँ पर अभी शेडिंग में स्टार्ट कर रहा हूँ। तो शेडिंग के लिए मैंने टू बी पेंसिल का यूज़ कर रहा हूँ। तो टू बी पेंसिल से मैं जो शेडिंग कर रहा हूँ, ये हिल की शेडिंग सबसे पहले, फिर स्काई, और हमेशा इसी तरह आपको शेडिंग करते आना है ताकि आपका हाथ ना लगे, हाथ से आपका पेपर जो है वो गंदा ना हो, इसलिए ऊपर से नीचे के साइड या तो लेफ्ट से राइट के साइड आपको शेडिंग करते हुए चलना है। तो जो स्काई बना रहा हूँ उसका ऊपरी जो पार्ट है वो थोड़ा डार्क और नीचे लाइट लाइट, क्योंकि हमें यहाँ पर्सपेक्टिव कलर परस्पेक्शन भी दिखाना है, उस हिसाब से यहाँ पर अभी ये जो ट्री है, ट्री के लिए मैं एकदम नॉर्मली शेडिंग कर रहा हूँ, मैं कोई डिटेल में काम नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि डिटेल काम हमें जो करना है वो फिगर्स में, हट में। तो ट्री में मैं नॉर्मल शेडिंग यहाँ पर करूँगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि फ्रंट वाला ट्री जो है वो मैंने डार्क निकाला है, उसके बाद में जो दूसरा ट्री है वो थोड़ा लाइट है और पीछे वाला और लाइट है। तो यहाँ हट के लिए भी मैं शेडिंग मैंने की है। ट्री की शैडो जो है हट के ऊपर आ गई है। जो डोर है उसके अंदर का पार्ट मैंने दिखाया है कि वो थोड़ा डार्क दिख रहा है। यहाँ पर एक लड़का जो कटा हुआ पेड़ मैंने रखा है घर के सामने, उसके ऊपर एक लड़का, उसको भी मैं शेडिंग कर रहा हूँ। तो शेडिंग करते समय ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से देखनी है, उसके नीचे का शेडिंग भी, और यहाँ जो आदमी है जो आ रहा है उसको भी मैं शेडिंग करूँगा। तो ये टोटल मैंने सब शेडिंग टू बी पेंसिल से किया है। आप एच बी पेंसिल यूज़ कर सकते हो। और यहाँ पर एक बात बताना चाहता हूँ कि जो मैं पेंसिल अभी जो यूज़ कर रहा हूँ, मेरे हाथ में जो पेंसिल है ये नटराज की पेंसिल है। तो drawing करते समय आपको एच बी की पेंसिल यूज़ करनी है और शेडिंग करने के लिए two B, four B, six B, eight B और टेन बी तक पेंसिल आप यूज़ कर सकते हो। कितना डार्क दिखाना है उसके लिए टेन बी और लाइट लाइट के लिए आप H B two B pencil use कर सकते हो। तो अभी जो मैं क्लासेस ले रहा था, अभी जो मैं फ्री क्लास लिया हूँ, तो उसमें कुछ बच्चों ने टू एच की पेंसिल यूज़ कर रहे। तो दोस्तों एच की पेंसिल बहुत हार्ड रहती है, तो प्लीज़ एच या तो एच वन या एच टू की पेंसिल बिल्कुल भी यूज़ नहीं करनी, वो drawing के लिए नहीं रहती है, वो आर्किटेक्चर इंजीनियरिंग के लिए वो रहती है। लेकिन जो हम अभी drawing बना रहे उसके लिए वो कुछ काम की नहीं है। तो आपको यहाँ drawing करने के लिए सबसे लाइट पेंसिल जो है वो एच बी की पेंसिल यूज़ करना है और शेडिंग करने के लिए टू बी की पेंसिल, फोर बी की पेंसिल, सिक्स बी की, एट बी की या तो टेन बी की पेंसिल आप यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ मैंने एक आदमी का शेडिंग कर लिया, पीछे जो लेडीज़ है उसका भी यहाँ मैं शेडिंग कर रहा हूँ। तो इसके पहले जो वीडियोस मैंने डाले, अगर आपको पर्सपेक्टिव पता नहीं है तो ज़रूर वो वीडियो आप देख सकते हो। पर्सपेक्टिव का वन पॉइंट पर्सपेक्टिव का वीडियो, उसके ऊपर भी मैंने एक मेमोरी drawing डाला है। ये second memory drawing one point perspective का यहाँ पर बनाकर दिखा रहा हूँ। ये विलेज सीन, तो इसकी थोड़ी प्रैक्टिस आप अगर कर लोगे तो अच्छे से आप बना पाओगे, प्रैक्टिस अगर होगी तो। और डरने की कोई बात नहीं, यहाँ पर मैं वीडियो डालने वाला हूँ। सिर्फ एक्सपेक्टेशन आपसे ये है कि आप ने कमेंट्स करनी चाहिए। आप कमेंट्स नहीं करते हो और आपके कुछ क्वेश्चंस होंगे तो वो ज़रूर आप मुझे बताइएगा कि सर ये बनाकर दिखाओ, तो मैं ज़रूर ये बनाकर दिखाने वाला हूँ। जो जो आपके क्वेश्चन होंगे, ज़्यादा से ज़्यादा आपके क्वेश्चन के आंसर देने की कोशिश करूँगा। तो कमेंट्स आपने ज़रूर करना है, तो ही मुझे अच्छा लगेगा और मैं और भी वीडियोस डालूँगा। जो नए बच्चे हैं उनके लिए यहाँ पर मेरे चैनल को अगर आप सब्सक्राइब करोगे तो आपको नोटिफिकेशन आएगा। तो जैसा मैं JEE MAINS PAPER 2 के यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस डालने वाला हूँ। टू डी कंपोजिशन है, थ्री डी कंपोजिशन है, मेमोरी drawing है, पोर्ट्रेट है, फिगर है, ये सारे मैं यहाँ पर डालने की कोशिश करूँगा। अगर आपके अच्छे कमेंट्स आए तो मैं ऐसा समझूंगा कि आपको ये सब सीखना है, तो मैं ये वीडियोस डालूंगा। अगर कमेंट्स नहीं आते हैं तो मैं सोचूंगा कि आपको कोई ज़रूरत नहीं है, तो यहाँ वीडियोस मैं नहीं अपलोड करूँगा। तो दोस्तों ये बात आपके ऊपर डिपेंड है कि आपको अगर सीखना है तो आप कमेंट ज़रूर कीजिएगा, नहीं तो फिर कोई मेरा भी टाइम यहाँ पर फिर वेस्ट होता है। तो दोस्तों ये जो आदमी दिखाया है उसके हाथ में मैंने एक लकड़ी एक दिखाई जो खेतों में कुछ काम करने के लिए जाते हैं उस समय रहती है। तो यहाँ पर उसको भी मैंने शेडिंग कर लिया है। पीछे एक आदमी बैठा हुआ दिखाया है मैंने, और ये फ्रंट ये जो हट है वहाँ पर अभी जो मैं शेडिंग कर रहा हूँ वहाँ पर भी एक आदमी लुंगी पहन के खड़ा है, वो देख रहा है। तो ये फिगर्स जो मैं निकाल रहा हूँ, ये drawing मैंने जो निकाला है, ये हम खड़े हैं तो कैसा दिखेगा उस एंगल में निकालना है, ना कि आप ऊपर से देख रहे हो या नीचे से देख रहे हो। इस टाइप का कोई भी drawing यहाँ पर एक्सपेक्टेड नहीं है। वन पॉइंट पर्सपेक्टिव में आपके आई लेवल के हिसाब से ही यहाँ पर drawing होना चाहिए, नहीं तो बहुत सारे बच्चे बहुत अच्छा drawing निकालते हैं लेकिन पर्सपेक्टिव थोड़ी गड़बड़ कर देते हैं, तो उनको कुछ मार्क्स नहीं मिलेंगे।
शेडिंग करते समय भी आपको ये याद रखना है कि उसमें पर्सपेक्शन दिखना चाहिए, पर्सपेक्टिव आना चाहिए। ये सारी चीज़ें यहाँ पर बहुत इम्पॉर्टेंट है। तो यहाँ जो हट बना रहा हूँ, ये हट ये कंप्लीट होने के बाद मैं काऊ को शेडिंग करूँगा। तो दोस्तों कौन से टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए ये ज़रूर मुझे कमेंट्स करके आप बता सकते हो कि सर और एक मेमोरी drawing का इंटीरियर का या टू पॉइंट पर्सपेक्टिव का वीडियो डालो या पोर्ट्रेट डालो। आपके जो कमेंट्स ज़्यादा होंगे वही मैं वीडियो इसके आगे अपलोड करूँगा। अगर कमेंट्स नहीं है तो फिर मेरे को ऐसा लगेगा कि आपको कोई ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों अगर आपको सही में करना है तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो यहाँ पीछे के हट को भी मैं शेडिंग कर रहा हूँ, उसके बाद में जो काऊ है उसको भी मैं शेडिंग करूँगा। तो यहाँ मैं ये टू बी की पेंसिल यूज़ कर रहा हूँ और ये काऊ यहाँ पर मैं बना रहा हूँ। तो उसके सिंग, उसका मुंह, फ्रंट में उसका जो नोज़ है वहाँ पर डार्क पार्ट रहता है, आँखें, और यहाँ पर हल्की सी शेडिंग, क्योंकि काऊ का कलर मैंने वाइट रखा है तो शेडिंग भी लाइट लाइट आएगी। ये सब होने के बाद आपको इसको आउटलाइन भी करना ज़रूरी है। तो आउटलाइन करने के लिए आपको और भी डार्क पेंसिल यूज़ करना है। जितनी डार्क पेंसिल आप यूज़ करोगे उतना अच्छा दिखेगा। यहाँ पर पेन या तो स्केच पेन या बॉल पेन कोई भी आपको अलाउड नहीं है, चलेगा नहीं। जितने भी ड्राइंग्स करेंगे उसके लिए भी आपको हाथ से drawing करने, कोई भी ज्योमेट्रिकल इंस्ट्रूमेंट, रूलर इसका यूज़ नहीं करना है। दो क्वेश्चंस आपको आते हैं, दो सॉल्व करने रहते हैं। तो वो दो क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए आपको जो टाइमिंग लगेगा वो 90 मिनट्स में आपके दो क्वेश्चन कंप्लीट होने चाहिए। अगर आपको एक क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए अगर आपको 70, 80, 90 मिनट्स अगर लग रहे हैं तो दोस्तों 3 आवर्स के पेपर में आप टू एंड हाफ आवर्स या तो 2 आवर्स अगर drawing को देंगे तो बाकी आपके क्वेश्चन, बाकी जो पेपर है जीके एप्टीट्यूड और मैथ्स का, वो कैसा सॉल्व करेंगे। इसलिए इसकी प्रैक्टिस आपको ज़्यादा करनी है। नेक्स्ट बात ये बताना चाहता हूँ कि बहुत सारे बच्चे पूछते हैं कि हम अगर drawing स्किप कर दे तो चलेगा क्या।
देखो दोस्तों, drawing के दो ही क्वेश्चन आते हैं और दो क्वेश्चंस को आपको हंड्रेड मार्क्स रहते हैं। तो एक क्वेश्चन को फिफ्टी मार्क्स का क्वेश्चन है, तो इस पर से आप सोच सकते हो कि स्किप करना चाहिए या सॉल्व करना चाहिए, तो ये आपके ऊपर डिपेंड है। मैं तो drawing पढ़ाता हूँ तो मैं यही बोलूँगा कि सिर्फ दो क्वेश्चन को आपको हंड्रेड मार्क्स मिल रहे, तो आपने drawing का भी जो क्वेश्चन है वो आपने ज़रूर सॉल्व करने चाहिए। उसके बाद में जीके एप्टीट्यूड के क्वेश्चन सॉल्व करने चाहिए और लास्ट में मैथ्स की। मेरे हिसाब से ये बहुत इम्पॉर्टेंट बात मैं यहाँ बता रहा हूँ। नेक्स्ट, दूसरी बात इम्पॉर्टेंट ये है कि आपको जब आप कॉलेज में एडमिशन लोगे आर्किटेक्चर कॉलेज में, तो आपको वहाँ पर drawing और drawing से रिलेटेड मॉडल्स, मतलब मॉडल्स और drawing, तो drawing ये सबसे मेन सब्जेक्ट उसमें है, तो उसको या अगर आप स्किप करोगे तो ऐसा नहीं चलेगा, ऐसा मुझे लगता है। तो दोस्तों ये आपकी सोच है क्या करना है। मेरे हिसाब से तो drawing मेन सब्जेक्ट है और ये सब्जेक्ट को आपने सीरियसली लेना चाहिए, प्रैक्टिस करनी चाहिए। डेली अगर आप वन एंड हाफ आवर देते हो तो काफ़ी अच्छे से आप drawing बना पाओगे। मेरे पास इसके एग्जाम्पल है, जो मैं क्लासेस ले रहा हूँ उसमें बहुत पंद्रह दिन में बच्चों की इम्प्रूवमेंट मुझे काफ़ी अच्छा नज़र आता है। तो दोस्तों यहाँ मैं ये रोड के लिए एक शेडिंग कर दिया हूँ और ये गांव का रोड है तो उसमें कुछ कचरा पड़ा है, कुछ चीज़ें रखी है, कुछ गड्ढे हैं, तो यहाँ पर इस तरह आपको दिखाना है। अभी यहाँ मैं बॉर्डर कर रहा हूँ। तो दोस्तों ये बॉर्डर और भी डार्क पेंसिल से आपको करनी है। तो ये वीडियो अभी ख़त्म होने में आ गया है। तो आपके अगर कुछ क्वेश्चंस होंगे तो वो ज़रूर कमेंट्स में लिखना है। नए अगर बच्चे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। और जिनको ये एग्ज़ाम में अच्छे मार्क्स मिलाने, उन सभी को एक रिक्वेस्ट है कि आप कमेंट ज़रूर कीजिएगा। कमेंट्स करोगे तो मैं अगले वीडियोस डालूँगा। अगर कमेंट्स नहीं करोगे तो फिर मुझे ऐसा लगेगा कि आपको कुछ drawing सीखने में, करने में कोई इंटरेस्ट नहीं है। तो यहाँ पर शूज़ भी मैं बना रहा हूँ। तो दोस्तों ये जितना आप डिटेल करोगे, लेकिन टाइमिंग के अंदर, ये मैंने बताया आपको 47 मिनट्स में मैंने कंप्लीट drawing यहाँ पर किया है, स्केच बनाने से लेकर तो शेडिंग करने तक ये 47 मिनट्स में मैंने ये drawing मेरा कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पर मैं थोड़ा सा स्पीड बढ़ाकर आपको ये drawing दिखा रहा हूँ, क्योंकि इतना बड़ा 47 मिनट्स का वीडियो आप भी देखना पसंद नहीं करोगे, इसलिए यहाँ थोड़ा डिटेल में दिखा रहा हूँ। बाकी शेडिंग जो है, बाकी स्केचिंग जो है, जो डार्क मैं पेंसिल से कर रहा हूँ, ये आपको देखने को मिलेगा। तो चलो दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much.